नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों आज जो ऐसा कि आप देख पा रहे होंगे हमारे पास जो है lenovo IdeaPad 330S का एक laptop आया है। कस्टमर का कहना है कि ये जो है laptop बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रहा है। तो आज जो है आज हम इस laptop के अंदर में M.2 की SSD को इंस्टॉल करने वाले हैं। तो कैसे हम लोग जो है laptop के अंदर M.2 की SSD को लगाते हैं, आज की पूरी वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। हाँ दोस्तों, मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर जो है laptop, computer, LCD, LED repairing, computer, laptop secret and tips related videos आती रहती है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा। वीडियो जरा सी भी पसंद आए तो वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। तो दोस्तों फटाफट चलते हैं laptop की तरफ और आपको दिखाते हैं कि laptop को fast करने के लिए हम लोग जो है laptop के अंदर M.2 की SSD कैसे लगाते हैं। तो फटाफट चलते हैं दोस्तों laptop की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं ले आया हूं आपको laptop की तरफ। laptop का मॉडल नंबर आपको दिख पा रहा होगा lenovo IdeaPad 330S। तो ये जो है laptop हमारा I three seventh generation का है। तो इसके अंदर जो है हमारा जो लगेगा SSD वो लगेगी M.2 की SSD, ठीक है। तो सेवन जनरेशन वाले laptop में हमेशा M.2 वाली SSD लगाई जाती है। तो ये हमारी M.2 की SSD पड़ी है। तो इसको जो है अब हम आपको लगाने का तरीका बताएंगे। अभी तक जो कस्टमर हैं वो हार्ड डिस्क के ऊपर जो है laptop को यूज़ कर रहे हैं, बट आज जो है वो SSD इसमें डलवाना चाहते हैं। तो M.2 की इस तरीके की SSD होती है। तो अभी जो है हम इसको डालते हैं। तो फटाफट से हमें क्या करना होगा, laptop को जो है हमारे को खोलना होगा। तो laptop को जो है हम उल्टा कर लेते हैं। उल्टा करने के बाद में यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे पेचेस लगे हुए हैं, तो इन पेज को जो है हमें खोलना होगा। तो वीडियो को थोड़ा सा fast कर देता हूँ और फटाफट से जो है मैं laptop के पेचों को खोल लेता हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे हमारे जो है laptop के सारे पेज जो हैं यहाँ पे खुल गए हैं, ठीक है। ये कवर हटा के देख लेना चाहिए, यहाँ पे मैंने भी बीच में हटाया था। कभी कभार जो है इसके नीचे पेज होते हैं, तो अगर हम पेज नहीं खोलेंगे तो इससे जो है हमारा laptop डैमेज होने का खतरा होता है। अब हमारे को क्या करना होगा, इस laptop के लिए हमारे को जो है एक पत्ती लेनी होगी। तो इस तरीके की हमारे को जो है पत्ती देखने के लिए मिलती है। ये हमारी पत्ती है। तो थोड़ा सा सबसे पहले मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ।
तो इसको जो है यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पे फंसाना होगा पत्ती को और इसको ऊपर की तरफ उठाना होगा इस तरीके से, देख पा रहे होंगे। यहाँ पे इस तरीके से इधर लॉक होते हैं, लॉक को इस तरीके से उठाते जाना है, ठीक है। तो देख पा रहे होंगे इस तरीके से हमारा जो laptop का ढक्कन है वो जो है बहुत ही आसानी से बाहर आ गया है। इस तरीके का देख सकते हैं ढक्कन है, ठीक है दोस्तों। अब इसके अंदर देखते हैं M.2 SSD लगाने का स्लॉट कहाँ पे है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे को जो है इनको खोलना होगा, ये ऊपर जो पत्ती लगी हुई है तो इसको खोलने के लिए इन वाले पेचों को आपको खोलना होगा। और इस तरीके से इस पत्ती को जो है हमारे को बाहर निकाल लेना है। तो इस तरीके से हमारी दोस्तों देख सकते हैं पत्ती बाहर आ गई है। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देखते हैं SSD का स्लॉट। यहाँ पे दोस्तों ये देख सकते हैं M.2 की SSD का स्लॉट जो है यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, SSD आपको यहाँ देख पा रहे हो कि ये हमारी कंसिस्टेंट की SSD है, ठीक है। इस पर देखा जाए तो पिचहत्तर सौ रुपये का रेट लिखा है, ठीक है दोस्तों। M.2 SSD में पिचहत्तर सौ रुपये का रेट लिखा है, बट ये जो हमारी SSD होती है वो होती है हमारी अलग अलग कंपनी के हिसाब से आती है। किसी का रेट दो हज़ार रुपये है, किसी का पच्चीस सौ रुपये है, किसी का तीन हज़ार रुपये है। तो अपने जो है रेटों के हिसाब से आप लोग देख सकते हैं ये SSD का रेट है। बाकी विंडोज़ वगैरह डालने के, ड्राइवर्स वगैरह डालने के और टेक्नीशियन अपने लगाने के चार्जेस जो है वो आपसे अलग ले सकता है, ठीक है। तो अलग अलग कंपनियों के अलग अलग रेट होते हैं, इसलिए जो है मैं आपको रेट का बताता नहीं हूँ, पर यह बता देता हूँ कि कहाँ से कहाँ तक आपको ये SSD मिल जाती है, ठीक है दोस्तों। अब इसको क्या करते हैं, हम एक बारी खोल लेते हैं। तो ये हमारी SSD होती है, इसको हमें इस तरीके से खोलना होगा और इस तरीके से हमारे को SSD को बाहर निकाल लेना है, ठीक है। ये हमारी SSD जो है यहाँ पे बाहर आ गई है। कंसिस्टेंट कंपनी की SSD ये होती है, ठीक है। इसके लिए हमारे को शायद एक पेज चाहिए होगा, तो सबसे पहले मैं एक छोटा पेज ढूंढ लेता हूँ और उसके बाद जो है आपको SSD को लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पे पेज जो है छोटा वाला ढूंढ लिया है। इसको जो है हमारे को स्क्रू में लगा लेना है, स्क्रू ड्राइवर में, और ये हमारी इस तरीके की SSD है। तो SSD को जो है यहाँ पे आपको इस तरीके से इसको यहाँ पे लगा लेना है, ठीक है। ये देख पा रहे होंगे हमारी SSD घुस गई है। यहाँ पे इसको इस तरीके से रखना है और यहाँ पे जो है पेज को लगा देना है।
ठीक है, ये SSD जो है हमारी यहाँ पे फिक्स हो गई है। बट उससे पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, यहाँ पे जो आपकी हार्ड डिस्क लगी हुई है, हार्ड डिस्क को जो है एक बारी खोल लेना है। ठीक है, यहाँ हमारी हार्ड डिस्क के दो पेज लगे हैं। इसको खोलने का मतलब ये है कि इस समय अगर मान लीजिए कस्टमर के laptop में कोई भी डेटा होगा तो वो डेटा लॉस होने का चांस बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, क्योंकि जब हम SSD के पार्टीशन बनाते हैं हार्ड डिस्क लगे लगे में, तो हम नहीं पहचान पाते कौन सी SSD का पार्टीशन बन रहा है और कौन सा जो है हार्ड डिस्क का पार्टीशन बन रहा है। तो हार्ड डिस्क को जो है पहले आपको बाहर निकाल लेना है। ठीक है, अब हल्का सा इसके अंदर क्या करना होगा, आपको ढक्कन को रखना होगा। SSD हमारी यहाँ लग गई है, ढक्कन को यहाँ रख लीजिए, ठीक है, थोड़ा सा, और इसको खोलिए। अब इसके अंदर हमें क्या करना होगा, सबसे पहले विंडो की इंस्टॉलेशन करनी होगी। तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें विंडो की इंस्टॉलेशन को लगा देते हैं। तो ये हमारी विंडो टेन की पेन ड्राइव है। विंडो टेन की पेन ड्राइव को हम लोग जो है यहाँ पे लगा लेते हैं यूएसबी में। ठीक है, तो यूएसबी में मैंने जो है यहाँ पे पेन ड्राइव लगा ली है। पेन ड्राइव लगाने के बाद दोस्तों सबसे पहले हमें जो इसका पावर बटन को दबाना है, laptop हमारा ऑन होगा। उसके बाद F N plus F twelve की की को दबाते रहना है। तो यहाँ देख पा रहे होगे आप, यहाँ पे जो है हमारी फ्लैश ड्राइव दिख गई है। ठीक है, यहाँ पे आपको करना होगा दोस्तों एंटर। तो एंटर करते ही आप देख पा रहे होंगे यहाँ जो है हमारी विंडो स्टार्ट हो गई है। तो lenovo की जो बायोस की होती है वो होती है एफ एन प्लस एफ टू, और जो बूट की होती है वो होती है F N plus F twelve की। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो आप देख पा रहे होंगे ये स्टार्ट हो गई है और विंडो का जो है पहला पहली स्क्रीन जो है यहाँ पे आ गई है। तो कर्सर से आपको जो है इसको नेक्स्ट करना होगा, यहाँ पे इंस्टॉल नाउ करना होगा और सेटअप इस स्टार्टिंग लिखा आ जाएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पे I accept the licence terms को एक्सेप्ट करना होगा, यहाँ पे टिक कर लें और यहाँ पे जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ दो ऑप्शन आएंगे, आपको कस्टम इंस्टॉल विंडोज़ ओनली के ऊपर जाना होगा, यहाँ पे इसको क्लिक करना होगा। यहाँ आप देख पा रहे हो कि SSD जो है हमारी दिख गई है, two thirty eight point five G B दिखाता है दो सौ छप्पन जी बी में। ठीक है, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, दो सौ छप्पन जी बी अभी जो है मैं यहाँ पे पूरा बना लेता हूँ। ठीक है, बाद में पार्टीशन अगर कस्टमर कहेंगे तो मैं बाद में श्रिंक कर लूँगा। तो इसको यहाँ पे हमें अप्लाई करना होगा और ओके करना होगा न्यू बना के, और यहाँ पे जो है हमारे को इसको नेक्स्ट कर देना है। ठीक है, अब नेक्स्ट होते ही ये दोस्तों हमारी जो विंडो है वो हंड्रेड परसेंट तक जाएगी। उसके बाद जिस तरीके से हमने laptop को खोला था उस तरीके से हम इसको पत्ती को भी बाद में लगा देंगे, उस तरीके से पेच लगा देंगे और वापस से जो है इनकी जो हार्ड डिस्क हमने लगाई थी दो पेज खोल के इनकी हार्ड डिस्क लगा देंगे। तो इनकी जो है SSD C drive दिखाएगी और बाकी की जो इनके पहले की पार्टीशन बने होंगे वो इस वाली हार्ड डिस्क के अंदर में दिखाएंगे। अगर मैं आपको दिखा पाया तो मैं अभी आपको दिखा दूंगा। तो दोस्तों देख पा रहे होंगे हमारी जो है विंडो यहाँ पे डल गई है। ठीक है, यहाँ पे जो है हम सबसे पहले आइकन बना लेते हैं। पर्सनलाइज में जाना पड़ेगा राइट क्लिक करके, और यहाँ पे जो है आपको थीम्स दिख रहा होगा। थीम्स में जाके यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डेस्कटॉप आइकन्स लिखा होगा, थोड़ा सा यहाँ ये का यहाँ पे जो है हम इसके डेस्कटॉप आइकन सबसे पहले बना लेते हैं। ठीक है, यूज़र वगैरह सब ले लेते हैं और यहाँ आप अप्लाई करके ओके पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ जो है हमारे आइकन बन गए हैं। यहाँ पे दिस पीसी के अंदर हम लोग जाएंगे तो यहाँ आपको दिख पा रहा होगा मेरी पेन ड्राइव लगी, मैं पेन ड्राइव को निकाल लेता हूँ। पेन ड्राइव को निकालने के बाद आपको यहाँ पे एक पार्टीशन दिख रहा होगा दो सौ सैंतीस जी बी का। ठीक है, तो इसमें जो है सिर्फ SSD का हमारा सी ड्राइव का पार्टीशन बना हुआ है। तब इसके अंदर जो है हम हार्ड डिस्क को लगा के आपको दिखाते हैं। आपके पास जो है हार्ड डिस्क भी शो यहाँ पे करने लग जाएगी। इसको शट डाउन कर लेते हैं और इसमें जो है अब हम हार्ड डिस्क को लगाते हैं। तो हार्ड डिस्क हमारी इस तरीके से यहाँ पे लग गई है। वापस से ढक्कन लग-, लगा के आपको मैं चेक करा देता हूँ, बाद में मैं जो है पैक कर लूँगा। इसको जो हम यहाँ से इसको खोलते हैं और यहाँ से इसको पावर बटन से ऑन करते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे हमारा laptop जो है यहाँ पे ऑन हो रहा है। तो यहाँ पे जो है हमारा laptop बहुत ही ज़्यादा fast बूट होने लग गया है। देख सकते हैं सिर्फ 10 से 15 सेकंड में हमारा जो है laptop ऑन हो गया है। ठीक है, तो एक बारी जो है हम दिस पीसी में जाकर आपको दिखाते हैं कि हमारी हार्ड डिस्क आई है या फिर नहीं आई। तो यहाँ दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हमारी हार्ड डिस्क जो है यहाँ पे आ गई है। पहले सिर्फ एक सी ड्राइव बनी थी, बाकी का 1 2 3 और 4, चार पार्टीशन जो है हमारे को यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमारी जो है laptop में SSD डल गई है और साथ में कस्टमर का डेटा भी लॉस नहीं हुआ और साथ में हार्ड डिस्क भी जो है उनकी लग गई है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि हम अपने laptop को जो है fast किस तरीके से कर सकते हैं और laptop में M.2 की SSD को किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों जैसा कि भी आपने देखा, मैं जो है आपको अपने laptop की तरफ लेकर गया था और मैंने आपको बहुत ही आसानी से बताया कि आप लोग जो है अपने laptop के अंदर में M.2 की SSD को लगाकर किस तरीके से अपने laptop को बहुत ही ज़्यादा fast कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसे लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि हम लोग जो है अपने laptop के अंदर में M.2 की SSD को लगाकर laptop को fast किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।